हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है अगस्त की 24 तारीख। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत लाइट पर्पल हिबिस्कस के फ्लावर के साथ। हाइब्रिड हिबिस्कस है, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग शुरू करेंगे। आने वाला सीजन इनके लिए बहुत बेस्ट है। खाद वगैरह दे के आप लोग भी अपने हाइब्रिड हिबिस्कस को तैयार कर लें फ्लावरिंग के लिए। और आज की वीडियो में मैं आपको शेयर करने वाली हूँ मेरे गार्डन में लगे हुए वेरिगेटेड लीव्स वाले प्लांट। वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। देखिए हिबिस्कस के प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं और ये देखिए मिनी डहेलिया का एक फ्लावर खिला हुआ है दो तीन दिन से। इसकी कटिंग मैंने लगा ली है। तो मेरे टैरेस गार्डन और ग्राउंड फ्लोर के जो पोर्च गार्डन हैं उनमें काफ़ी खूबसूरत पत्तों वाले प्लांट लगे हुए हैं। आज मैं आपको सिर्फ वाइट और ग्रीन का एक कॉम्बिनेशन जो वेरिगेशन वाला प्लांट ही शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो प्लांट है वो चाइनीज़ वायलेट है। इसमें फ्लावर भी आते हैं। अभी विंटर सीजन में इसमें बहुत अच्छे से पर्पल कलर के, लाइट पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं और उसके बाद बारह महीने इसमें इस तरह का वेरिगेशन रहता है जो देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। ग्रीन और वाइट का वेरिगेशन कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो एल्यूमिनियम प्लांट है। ये भी बहुत सुंदर दिखने वाला प्लांट है। इसके पत्तों का वेरिगेशन बहुत खूबसूरत होता है। ये भी कटिंग से रेडी हो जाता है और ये भी परमानेंट प्लांट है। तो जितने भी मैं आपको प्लांट दिखाऊंगी सारे परमानेंट ही प्लांट हैं। नेक्स्ट जो है अरेलिया है, ये भी कटिंग से तैयार हुआ है। छोटी सी ऊपर वाली कटिंग आप लगा दें। अभी मानसून सीजन तो ज़बरदस्त टाइम है इनकी कटिंग ग्रो करने का। और देखिए एक और वैरायटी अरेलिया की, इसकी भी कटिंग मैंने लगा के रखी हुई है। और इसका भी देखिए येलो वाइट का कॉम्बिनेशन पत्तों का काफ़ी खूबसूरत। यहाँ पर देखिए ये एक महीना पहले ही मैंने इसकी कटिंग लगाई थी और टीप वाली कटिंग ज़्यादा अच्छे से ग्रो होती है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो क्रोटोन है। क्रोटोन में बहुत सारी वैरायटी है जिसका पत्तियों का जो कलर है वो देखते ही बनता है। और ये देखिए पतले पत्तों वाला है ये, और इसमें भी वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन ज़बरदस्त लगता है। इसमें छोटे-छोटे पत्ते वाला भी आता है, आपको मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने कटिंग लगा के रखी हुई है, आप लोग के साथ शेयर भी किया था। और देखिए इसमें से बहुत सारी कटिंग मेरी ग्रो हो गई है। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो वेरिगेटेड कैना लिली का प्लांट है। ये भी एक फ्लावरिंग प्लांट है। इसमें येलो कलर के बहुत खूबसूरत फूल खिलते हैं, परमानेंट प्लांट है। डिवाइड करके इसे एक से कई सारे तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो चांदनी है, वेरिगेटेड चांदनी। ये भी एक फ्लावरिंग प्लांट है और फ्लावरिंग नहीं भी करता है तो इसके पत्ते काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। वेरिगेशन देखिए वाइट और ग्रीन का काफ़ी सुंदर, कटिंग से ही रेडी किया है मैंने इसको और इसकी भी टीप वाली कटिंग ग्रो हो जाती है। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो पेडिलेंथस का प्लांट है, जिसे डेविल्स बैकबोन बोलते हैं, जिग जैग भी बोलते हैं। और इसका भी देखिए पत्तों का वेरिगेशन बहुत खूबसूरत होता है, कटिंग से बहुत ईजीली ग्रो होता है, परमानेंट प्लांट है। तो ज़रूर लगाएं इन प्लांट्स को।
नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो फाइकस का प्लांट है। स्टारलाइट फाइकस का प्लांट कहा जाता है इसे। दो तीन वैरायटी के स्टारलाइट फाइकस मिलते हैं। पत्तों का जो शेप होता है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है और इसको देखिए ख़रीदा था मैंने और इससे मैंने तीन कटिंग तैयार किया है। आप देख सकते हैं एक कटिंग यहाँ पर रखा हुआ है जो ग्रो हो चुका है। टिप वाली कटिंग इसकी भी बहुत इजीली ग्रो होती है मानसून सीजन में, तो आप ज़रूर ऐड करें इस प्लांट को, काफ़ी खूबसूरत लुक आता है। बोनसाई भी इसका बनता है, बहुत सुंदर लगता है वो भी। और नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो सिंगोनियम का प्लांट है। ये बीच वाला है, इसका जो पत्ते का साइज है वो तीन साइज का है, जिसमें से एक बड़े सा पत्तों वाला है, ये बड़े पत्तों वाला है, इसके नीचे अभी आपने देखा वो छोटे पत्तों वाला है और और भी है एक वैरायटी सबसे छोटे पत्तों वाला, तो बहुत खूबसूरत। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो हमारा रिबन ग्रास का प्लांट है, ये भी बहुत इजीली ग्रो होता है। और नेक्स्ट आप देख रहे हैं वो स्पाइडर प्लांट है। स्पाइडर प्लांट के पीछे आप देख रहे हैं पेंडनस का प्लांट, इनका भी वेरिगेशन काफ़ी खूबसूरत रहता है, तो इन प्लांट्स को भी आप ज़रूर ऐड करें। कटिंग से ढेर सारे तैयार होते हैं डिवाइड करके, और रनर भी निकलते हैं स्पाइडर प्लांट के, और पेंडनस के रनर नहीं निकलते। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो मार्बल पोथोस है, बहुत खूबसूरत मनी प्लांट की वैरायटी है और देखिए कितने छोटे से डिब्बे में मैंने ग्रो किया हुआ है। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर ऐड करें, कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होने वाला permanent plant, marble pothos, colour combination पत्ते का देखिए कितना सुंदर। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो हमारा डिफिनबेकिया की वैरायटी है। डिफिनबेकिया में बहुत सारी वैरायटी है जिनका कलर कॉम्बिनेशन पत्तों का इसी तरह से होता है, ग्रीन और वाइट का और ग्रीन और येलो का। देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा सा कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है। देखिए हमारे यहाँ हल्की बारिश भी हो रही है अभी। और ये भी है डिफिनबेकिया की ही वैरायटी, चार वैरायटी है मेरे पास। परसों का वीडियो ज़रूर देखिए आप मेरे चैनल पर जाकर, इसके बारे में मैंने आपसे शेयर किया है इसको रिपोर्ट करने का वीडियो। और नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो एग्लोनिमा की वैरायटी है, एग्लोनिमा स्नो वाइट बोलते हैं। और इसका भी देखिए कलर कॉम्बिनेशन कितना प्यारा है। वैसे तो मेरे पास बहुत सारे कलरफुल प्लांट हैं, लेकिन आज की वीडियो में मैंने आप लोग को सिर्फ येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन, वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन वाला ही पत्ता, पत्ते वाला प्लांट शेयर कर, करने का है मेरा। तो ये प्लांट आप देख सकते हैं, ये भी बहुत प्यारा अम्ब्रेला प्लांट है। इसका देखिए कितना सुंदर वेरिगेशन होता है पत्तों का, वेरिगेटेड वाला। और नेक्स्ट जो प्लांट हो है ये वेरिगेटेड एरोरूट का प्लांट है। ये देखिए इसका तो बहुत प्यारा होता है और अभी मानसून सीजन में इसकी ग्रोथ ज़बरदस्त होती है फ्रेंड्स। और पत्ते का वेरिगेशन भी काफ़ी उभर कर आता है मानसून सीजन में। और देखिए कितना प्यारा, इसके नीचे से मल्टीप्लाई होते रहते हैं, जिसको आप डिवाइड करके कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से तो इतना खूबसूरत प्लांट है परमानेंट। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो कैलेडियम का प्लांट है। देखिए ये वाला वाइट और ग्रीन का कॉम्बिनेशन, एक प्रकार से सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन है इसमें, ग्रीन और सिल्वर कलर का, कितना प्यारा लग रहा है। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो हमारा सॉन्ग ऑफ़ इंडिया का प्लांट है, जो भी, जो कि कलर कॉम्बिनेशन पत्ते का बहुत ही खूबसूरत होता है। ये भी कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो प्लांट है वो हमारा सेंसेवेरिया का प्लांट है, जिसे स्नेक प्लांट भी कहा जाता है। ये टॉल वैरायटी का वेरिगेटेड वाला है, येलो और ग्रीन का कॉम्बिनेशन देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इसको भी पत्ते से ग्रो किया जाता है और डिवाइड करके भी इसको अलग करके लगाया जाता है। बहुत easy to grow, easy to maintain plant है। तो आज की वीडियो में मैंने आपसे 20 ऐसे वेरिगेटेड प्लांट शेयर किए हैं जिनका वेरिगेशन काफ़ी खूबसूरत होता है, ग्रीन येलो ग्रीन वाइट का कॉम्बिनेशन वाला। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.